हेलो एवरीवन, हेलो प्यारे बच्चों, क्या हालचाल, कैसे हैं आप सब लोग? Very good morning to all of you. फिर से स्वागत है इस ब्यूटीफुल डे में विथ फिजिक्स, है ना, जिससे आपकी शुरुआत होती है रोज और आज भी हो रही है। तो बच्चों कल हम सेशन इसलिए नहीं ले पाए क्योंकि हमारे लैपटॉप में कुछ बहुत बड़ा इशू था, but today everything is fine. I hope आपको आवाज़ आ रही होगी, है ना, दिखाई दे रहा हूँ मैं। एक बार मुझे कमेंट में पक्का बता देना जल्दी से। और कल बेटा मैंने आपको टारगेट्स दिए थे, है ना। सो, मैंने आपको टारगेट्स दिए थे जहाँ पे कुछ 19 से लेके 45 नंबर क्वेश्चन तक कुछ तो सॉल्व करना था। तो I hope you have done that, क्योंकि हम लोग यहाँ पे सिर्फ पढ़ाई नहीं करते हैं, सिर्फ सेशंस नहीं लेते हैं, आपको टारगेट्स देते हैं और आप उसको अचीव करते हो, जिससे आप सिलेक्शन के नज़दीक पहुँचते जाते हो, है ना। तो अगर नहीं भी किया बेटा तो आज कंप्लीट कर लेना, आज भी आपको एक नया टारगेट मिल जाएगा, ठीक है। बाकी क्या हालचाल है तुम्हारे? नीट में से अपर एज लिमिट हटा दी गई है, कैसा लग रहा है? कई बच्चे तो एंजाइटी में जा रहे हैं, सर कंपटीशन बढ़ेगा, कंपटीशन बढ़ेगा। अरे कंपटीशन को बढ़ने दो, तुम तो अपनी तैयारी करो ना बेटा। तुमको कितनी सीटें चाहिए? तुमको तो सिर्फ एक सीट चाहिए, है ना। तो तुम्हें बस एक सीट के लिए खूब मेहनत करनी है और अपना सिलेक्शन लेके दिखाना है, ठीक है। चलिए तो शुरू करते हैं क्लास को, ठीक है। हाँ जी, ओके, आज कर लोगे ना? Okay, very nice. तो बेटा शुरू होगी क्लास सबसे पहले फेज के साथ, ठीक है। तो फेज बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है, बड़ा मजा आएगा। एकदम प्यार से काम कंपोज्ड होके आराम से पढ़ेंगे, ठीक है। ज्यादा चैट करने की भी जरूरत नहीं है आपको, जब मैं बोलूंगा तो करिए, अदरवाइज एकदम मस्त तरीके से सीखिए कि मैं आपको क्या बता रहा हूं फेज के बारे में, ठीक है। आइए, फेज को बेटा जनरली हम लोग फाई से डिनोट करेंगे। बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है, बड़ा मजा आएगा। और फेज खत्म करके हम लोग pendulum करेंगे, ठीक है ना। फेज हो जाएगा फिर अपन pendulum में आ जाएंगे सीधा। फाई से इसको डिनोट किया जाता है। अब देखो इसकी कहानी क्या है, बहुत इंटरेस्टिंग चीज है। आप लोग लिखते थे ना x बराबर a sine omega t, है ना बच्चों। अरे गजनीस याद है formula, x is equal to a sine omega t. ये क्या बताता है? Displacement with respect to time. तो बेटा अगर इसमें मैं टाइम की वैल्यू जीरो डालता हूं, देखना ना जादू होगा कुछ। टाइम की वैल्यू अगर मैं इसमें जीरो डालता हूं तो साइन जीरो कितना हो जाएगा? जीरो हो जाएगा। तो x की वैल्यू भी कितनी आ जाएगी? जीरो आ जाएगी। अच्छा, इसमें हम कहते हैं कि कोई फेज नहीं है इस मोशन में, there is no phase in this motion. इसका मतलब क्या हुआ पता है? समय की जब शुरुआत हुई है ना, जब घड़ी को शुरू किया गया टाइम t बराबर जीरो पे, तो पार्टिकल कहाँ पे है? देखो t बराबर जीरो पे, t बराबर जीरो पे पार्टिकल x बराबर जीरो पे है, यानी कि इसको प्यार से कहते हैं मीन पोजीशन, है ना बेटा, मीन पोजीशन। यहाँ पे एक्सट्रीम और यहाँ पे एक्सट्रीम। क्या बोला मैंने, समझ में आया?
अगर पार्टिकल t बराबर जीरो पे x बराबर जीरो पे पाया जाए तो कहते हैं कोई फेज नहीं है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, फेज है ही नहीं वहां पे। लेकिन आइए आपको जरा एक चीज दिखाता हूं, अभी देखना क्या हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। अगर मैं इसी इक्वेशन को ऐसे लिख दूं बेटा, x बराबर a sine omega t plus 90 degree. अब आप खुद ही देख लो, कुछ तो 90 डिग्री तो लिखा हुआ है, है ना। तो सर फेज तो मुझे दिखाई दे रहा है, उसी को हम फेज कहते हैं कि सर फेज बराबर 90 डिग्री है। लेकिन सर इसका फिजिकल सिग्निफिकेंस क्या है, इससे क्वेश्चन किस टाइप का बनेगा वो बताइए मेरे को। देखो फिजिकल सिग्निफिकेंस बताता हूं। जैसे तुम यहां पे बेटा t बराबर जीरो डालोगे, डाल के देखो t बराबर जीरो, ये जीरो हो गया ओमेगा t, लेकिन क्या बच गया, 90 तो बच गया भाई। तो साइन 90 बन जाएगा क्या ये? हाँ, अरे रे रे रे, तो x बराबर a sine omega t तो जीरो, यहाँ पे सिर्फ 90, और साइन 90 की वैल्यू कितनी होती है बेटा? साइन 90 की वैल्यू होती है 1। साइन 90 की वैल्यू अगर 1 तो x बराबर a, हॉ, सब लोग हॉ करेंगे एक बार, एक बार सबका हॉ करना बनता है। क्यों सर? देखो यहां पे कोई फेज नहीं था ना, तो t बराबर जीरो पे x बराबर जीरो ही था, t बराबर जीरो पे x बराबर जीरो था, लेकिन जैसे ही 90 डिग्री मैंने लिख दिया उसी टाइम t बराबर जीरो पे x क्या है, a, यानी कि पार्टिकल जीरो पे नहीं है, पार्टिकल कहां पे है, a पे है, एक्सट्रीम पोजीशन पे है। टाइम को बड़ा बुरा लगा, बुरा, बुरा लगा बेटा। टाइम कहता है कि तुमने धोखा दिया है, x को कह रहा है, x को कह रहा है तुमने हमें धोखा दिया है, पहले हम साथ साथ चला करते थे, जब मैं जीरो होता था तुम भी जीरो हुआ करते थे, जब मैं जीरो हुआ करता था तो तुम भी जीरो हुआ करते थे, कितना बढ़िया चल रहा था सब कुछ कि टाइम बराबर जीरो पे x बराबर जीरो पे पार्टिकल पाया जाता था। लेकिन अब वो गाने गा रहा है वफा नारासाई, समझ रहे हो। अब क्या हो गया, अब देखो ये है x बराबर a, है ना, ये है x बराबर जीरो, ये है बेटा x बराबर माइनस ए। टाइम को बुरा इसलिए लगा कि टाइम जब जीरो हो रहा है अभी तो x की वैल्यू a है, मतलब समय के शुरुआत में ही पार्टिकल जीरो पे नहीं है, यहां पहुंच चुका है। t बराबर जीरो पे पार्टिकल यहां, यहां से मोशन स्टार्ट होगा, है ना, यहां से मोशन स्टार्ट होगा। बड़ा बुरा लगा बेटा टाइम को इस बात का। तो फेज के आ जाने से ना बेटे स्टार्टिंग पॉइंट ही चेंज हो जाता है। स्टार्टिंग पॉइंट देख इसका चेंज हो गया, कहीं और से स्टार्ट हो रहा है अब ये, है ना। अब ये स्टार्ट ही एम्पलीट्यूड से ए से हो रहा है। ऐसे ही अगर आप वैल्यू चेंज करते जाओगे, कुछ अलग-अलग वैल्यूज डालते जाओगे, तो स्टार्टिंग पॉइंट अगेन चेंज होता जाएगा। यहां तक क्लैरिटी है क्या? क्लैरिटी है क्या यहां तक? यस, अच्छा, बहुत बढ़िया सर।
एक चीज और बताता हूं, ठीक है। देखो साइन थीटा का ग्राफ सबको आता है बेटा, देखना तो जरा एक बार साइन थीटा का ग्राफ। चलो मैं तुम्हारी हेल्प करता हूं, don't worry, है ना। मुझे पता है तुमने मैथ्स छोड़ के बायो लिया ही इसलिए था ताकि ये सब ना करना पड़े, बट रियलिटी है कि थोड़ा बहुत तो फिजिक्स में करना पड़ता है, है ना। मान लो इस तरफ x है, मान लो इस तरफ t है, x t, x t, तो बताओ तो अगर t बराबर जीरो होगा तो x बराबर कितना होगा, जीरो। तो ग्राफ एकदम यहां से स्टार्ट होगा क्या बेटा, है ना, दोनों के दोनों जीरो। और साइन का ग्राफ ना सर कुछ ऐसा होता है, आहा बना लिया सर हमने, साइन थीटा का ग्राफ हमने बना दिया, कोई प्रॉब्लम नहीं है। एकदम प्यार से आराम से पढ़ना है ना, बिल्कुल एंजाइटी नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल वो खलबली दिमाग में नहीं होनी चाहिए। प्यार से पढ़ाऊंगा, एक एक चीज रॉक सॉलिड कंसेप्ट करके दूंगा, आप टेंशन मत लेना। अच्छा यहां पे बताओ तो ग्राफ कैसा बनेगा सर, यहां भी साइन थीटा ही बनेगा, देख रहे हो साइन का ही फंक्शन है, लेकिन स्टार्टिंग पॉइंट देखो जरा एक बार, है ना, स्टार्टिंग पॉइंट आप देखो एक बार, यहां पे t की वैल्यू जब आप जीरो डालोगे ना तो x की वैल्यू मैक्सिमम है। मैक्सिमम कितना हो सकता है x का वैल्यू, a के बराबर, तो मैक्सिमम है वो। मैक्सिमम का मतलब ग्राफ जो है वो हाईएस्ट पॉइंट से स्टार्ट होगा, यहां से स्टार्ट होगा और फिर ऐसे जाएगा। अरे भाई साहब 90 डिग्री का फेज आ जाने से देख बेटा ग्राफ का स्टार्टिंग पॉइंट चेंज हो गया। यस, स्टार्टिंग पॉइंट चेंज हो गया। पहले इन दोनों के बीच में बहुत बढ़िया रिश्ता था, जब टाइम जीरो होता था x भी जीरो हो जाता था। It's like तुम्हारा दोस्त है x, है ना, तुम टाइम हो, x तुम्हारा दोस्त है, तुम टाइम बराबर जीरो पे उसके घर पे पहुंच गए, वो तुमको अपने घर पे ही मिला, दोनों एक जगह पे थे, साथ साथ में दोनों हाथ पकड़ के फिर स्कूल गए। बढ़िया दोस्ती चल रही थी, अच्छी खासी दोस्ती चल रही थी। एक दिन क्या हुआ, तुम पहुंचे उसके घर, टाइम t बराबर जीरो पे तुम उसके घर पहुंचे और ये उम्मीद कर रहे थे कि x भी जीरो पे होगा, वो भी जीरो पे बैठा होगा, तुम्हारा इंतजार कर रहा होगा, और फिर तुम दोनों हाथ पकड़ के साथ में स्कूल जाओगे। लेकिन वो एक किलोमीटर आगे किसी और के घर में किसी और का इंतजार कर रहा था। दोस्ती में आगे बेटा दरार, देख रहे हो, तुम यहां हो, t बराबर जीरो पे हो, तुम उसका वेट कर रहे हो कि निकलेगा, हम साथ में जाएंगे, बट वो कहाँ है, ए पे बैठा हुआ है, किसी और के घर में किसी और का इंतजार। दोस्ती में दरार आ जाती है बेटा फेज के आ जाने से, समझ रहे हो ना? यस। तो स्टार्टिंग पॉइंट चेंज हो जाएगा, स्टार्टिंग पॉइंट चेंज हो जाएगा मतलब कहीं और से स्टार्ट होगा पूरा का पूरा मोशन, ठीक है। अब मैं आपको थोड़ा प्रैक्टिस करवा देता हूं, ठीक है ना बेटा, टेंशन मत लेना। फेज के आ जाने से क्या हो रहा है, बस स्टार्टिंग पॉइंट अपना चेंज हो रहा है। किस टाइप के सवाल आएंगे मैं बताऊंगा, तुमको बिल्कुल टेंशन नहीं लेना है, ठीक है। देखो अभी बताते हैं, मान लो बेटा इस बार लिखा है x बराबर a sine omega t, कितना ले लें, कितना ले लें, चलो मैं ले लेता हूँ 45 डिग्री, ठीक है, ओमेगा टी प्लस 45, बस समझाने के लिए यार, और कोई रीजन नहीं है मेरा, ठीक है, बस समझाना है मुझे आपको। 45 डिग्री ले लिया मैंने। अब बोलो तो बेटा अगर t बराबर जीरो रखोगे क्या मिलेगा, x बराबर, अभी कर लेते हैं सर, x बराबर a तो a रह गया, साइन के अंदर ओमेगा टी जीरो हो गया, बचा क्या है सर 45, तो साइन 45 लिखो। अच्छा साइन 45 की वैल्यू कितनी होती है भाई, वन अपॉन रूट टू, यानी कि x बराबर a upon root two. अब बोलो बेटा स्टार्टिंग पॉइंट कहां से होगा, स्टार्टिंग पॉइंट होगा a upon root two से। मतलब कुल मिला के स्टार्टिंग, जैसे मान लो ये x बराबर a था, इससे थोड़ा सा नीचे, थोड़ा सा नीचे, यहाँ कहीं पे a by root two होगा बेटा, है ना, a by root two से आपका ग्राफ स्टार्ट होगा, फिर ये ऐसे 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 चलता जाएगा। इसी को फील करना चाहिए आपको, और तुमको पता ही है फील का डिपार्टमेंट मेरा ही है, मैं ही करवाऊंगा फील। अब देखो एक आपको एनिमेटर दिखाते हैं, सिमुलेटर दिखाते हैं, है ना, ये वेबसाइट है जहां पे आप फेज की वैल्यू डालो और ग्राफ निकालो, ठीक है। मान ले बेटा पहले मैं फेज को एकदम जीरो कर देता हूं, ठीक है ना, देखो दिख रहा है सभी को, ये देखो दिख रहा है, दो फंक्शन है, एक साइन एक्स का फंक्शन है, एक साइन एक्स प्लस थीटा का फंक्शन है, या फिर फाई कह लो आप। अभी मैंने फेज को जीरो रखा है, ये एम्पलीट्यूड है इसका, ए की वैल्यू कुछ भी डाल सकते हो आप, है ना। तो देखो बेटा जब मैंने फेज को जीरो कर दिया है ना, तो देखो ग्राफ कितना बढ़िया बना है, साइन थीटा का ग्राफ बना है। देखो टी बराबर जीरो तो एक्स बराबर भी जीरो, दोनों साथ साथ स्टार्ट होते हैं, है ना। अरे वाह सर, हाँ फील आ रही है, साथ साथ ऊपर जाते हैं, साथ साथ नीचे आते हैं, आहा आहा। साइन थीटा के ग्राफ की खास बात बताऊं तो यहाँ पे 90 डिग्री होता है, देखो पाई बाई टू मतलब 90 डिग्री, अरे पाई बाई टू मतलब 90 डिग्री जानते हो ना, पाई को 180 रखो, 180 बाई टू is 90। यहाँ पे देखो पाई होता है एंगल और यहाँ पे थ्री पाई बाई टू यानी कि 270 होता है। फाइनली यहाँ पे साइकिल खत्म हो जाता है टू पाई पे। एंगल वेंगल तो पता ही होगा आपको, है ना। तो यहाँ पे जीरो, यहाँ पे pi by two, pi, three pi by two, उसके बाद फिर टू पाई। देखो कितना बढ़िया ग्राफ बना हुआ है, ठीक है, बहुत बढ़िया सर, अच्छा ग्राफ लग रहा है। अब दोस्ती में दरार लाते हुए हम लोग क्या करेंगे ना, यहाँ पे ना बेटा रुको, अरे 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 जूम आउट कर रहा था भाई मैं, जूम आउट, हाँ ये हो गया जूम आउट। कितना फेज लगा दो बताओ, कितना फेज लगा दो बताओ, तुम ही लोग बताओ। पाई का फेज डिफरेंस डाले पहले, पाई बाई टू का डालते हैं, ठीक है ना, 90 डिग्री का डालते हैं। चलो आ जाओ तो पाई बाई टू, ओहो अब देख तो बेटा ग्राफ कैसे स्टार्ट हो रहा है, देख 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 देख, ब्लू वाला नॉर्मल ग्राफ है, ब्लू वाला वो ग्राफ है जो साइन थीटा का है, देख रहे हो जीरो से स्टार्ट हुआ है। लेकिन ग्रीन वाला वो है जिसमें 90 डिग्री का फेज डिफरेंस है। मैंने बोला था मैक्सिमम से स्टार्ट होगा, मैक्सिमम से देख तो t बराबर जीरो पे ये ऑलरेडी मैक्सिमम पे जा चुका है, फिर स्टार्ट होके आगे बढ़ रहा है। तो फेज के आने से दोनों में देख रहे हो बेटा डिफरेंस आ गया, दोनों में डिफरेंस आ गया। एक बच्चे ने यहाँ पे लिखा है सर कॉस का ग्राफ बन गया ये तो, एक बच्चा बोल रहा है सर ये तो कॉस का ग्राफ बन गया ग्रीन वाला। क्या बहुत बढ़िया बात बोली बेटा, उम्मीद नहीं कर रहा था कि कोई इस क्लास में ये बात बोलेगा, बट वेरी नाइस। क्यों बना कॉस का पता है? जब आप साइन 90 प्लस थीटा लिखते हो तो क्वाड्रेंट वाला रूल पढ़ा है, A S T C rule, trigonometry, पहला क्वाड्रेंट दूसरा क्वाड्रेंट है ना, यहाँ पे सब पॉजिटिव, यहाँ पे sine positive, tan positive, cos positive है ना। तो ये सेकेंड क्वाड्रेंट में आएगा 90 से थोड़ा ज्यादा, तो पॉजिटिव रहेगा और 90 प्लस पॉइंट माइनस में फंक्शन चेंज हो जाता है, तो ये कॉस थीटा बन जाएगा। किसी बच्चे ने क्या खूब लिखा चैट में, मजा आ गया यार, मजा आ गया। मैथ्स है बस थोड़ा सा कि sine 90 plus theta is cos theta, इसीलिए कॉस थीटा टाइप का ग्राफ बना है। हालांकि मैंने आपको बहुत जबरदस्त तरीके से समझा दिया क्या कि वन से ही क्यों स्टार्ट होगा। यस, तो ओमेगा टी प्लस 90 है, टी को जीरो डालेंगे, साइन 90 इज वन, तो ऊपर से स्टार्ट हो रहा है। अच्छा, अब तुम कुछ भी कर लो इसमें। अब तुम जैसे कि यहाँ पे एक और पढ़ाया था ना, 45 भी मैंने पढ़ाया था ना तुमको, 45 मतलब क्या, पाई बाई फोर, 45 को पाई बाई फोर लिखेंगे। देखो तो बेटा पाई बाई फोर में क्या हो रहा है, मैं दिखाता हूँ ना, don't worry. Pi by four में ग्राफ देखो वन से स्टार्ट नहीं हुआ है, वन के थोड़ा नीचे स्टार्ट हुआ है। कितना, ए बाई रूट टू, अभी पढ़ाया था ना ए बाई रूट टू। देखिए यहाँ पे वैल्यू लिख के भी आएगा, पॉइंट सेवन जीरो सेवन दिख रहा है आपको, वो point seven zero seven one by root two की वैल्यू होती है। ट्राई कर लेना कभी आप, वन अपॉइंट रूट टू निकालो, पॉइंट सेवन जीरो सेवन आ जाता है। मजा आ रहा है, है ना। तो ग्राफ का स्टार्टिंग पॉइंट चेंज हो जाता है जैसे ही आप उसमें फेज ले आते हो। अच्छा एक बात बताओ, साइन 270 की वैल्यू जानते हो कितनी होती है? साइन 270 माइनस वन होती है बेटा, साइन 270 नेगेटिव होता है। तो अगर मैं यहां पे 270 डिग्री का फेज डिफरेंस ले आऊं, यानी कि 3 पाई बाई टू, देखो 3 पाई बाई टू is 270, तो ग्राफ कहां से स्टार्ट होना चाहिए? माइनस वन से, क्योंकि 270 is how much, minus one. तो देखते हैं जरा सही है कि गलत है। अरे देखो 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 देखो, t बराबर जीरो पे माइनस वन से स्टार्ट हो रहा है, फिर ऊपर जा रहा है। आहा, दिल बनाएंगे, दिल बनाएंगे बेटा। और इस बात को कहीं पे प्यार से लिख दीजिए, फेज के आ जाने से पार्टिकल का स्टार्टिंग पॉइंट चेंज हो जाता है। लिखो फटाफट लिखो, फेज के आ जाने से पार्टिकल का स्टार्टिंग पॉइंट चेंज हो जाता है।
कैसे निकालना है, स्टार्टिंग पॉइंट क्या होगा, वो मैंने यहाँ पे आपको पढ़ाया। देखो यहाँ पे पढ़ाया मैंने आपको, है ना। टी की वैल्यू जीरो डाल के देखो, एक्स अपने आप तुम्हारे सामने आ जाएगा, खुद बता देगा। अब जैसे 270 वाला था ना अभी जो मैंने लास्ट में तुमको कराया, तो a sine omega t plus two seventy है ना, टी की वैल्यू जीरो डाल दो, ये 270 है, टी की वैल्यू जीरो डाल दो तो एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी, a sine two seventy. Two seventy is minus one, तो इसीलिए ग्राफ स्टार्ट हुआ था नीचे से, नेगेटिव ए से, है ना, या फिर नेगेटिव वन से। समझ आ रहा है? यस। अब इतना पढ़ाने के बाद तुम्हारे पास एग्जाम हॉल में ना तो ये ग्राफ रहेगा, ये वाला एनिमेशन वाला ग्राफ रहेगा, और ना ही तुम्हारे पास इतना सारा टाइम रहेगा कि तुम कर करके देखते रहो कहाँ से स्टार्ट हो रहा है, फंक्शन में टी की वैल्यू डाल रहे हो, इसकी वैल्यू डाल रहे हो, उसकी वैल्यू डाल रहे हो, तो कुछ वैल्यू आ रहा है। मैं बताता हूँ एक शॉर्ट ट्रिक, तैयार हो? एक शॉर्ट ट्रिक बताऊं बेटा? देखो शॉर्ट ट्रिक बताता हूँ कि ग्राफ कहाँ से स्टार्ट होगा और कितना फेज डिफरेंस आएगा, इसकी शॉर्ट ट्रिक सीखो, ठीक है, बहुत जबरदस्त है। बाकी तुम समझ गए ना पूरा, ये तो कोई बड़ी बात नहीं थी, है ना। टी बराबर जीरो डालना है, देखना है कहाँ से क्या हो रहा है, ये सब वो सब ठीक है। शॉर्ट ट्रिक क्या कहता है ना, बहुत मस्त ट्रिक है बेटा इसकी। देखो क्या है ये, सबसे पहले तो आप साइन थीटा का ग्राफ समझो, ये साइन थीटा का ग्राफ है नॉर्मल, ठीक, हाँ सर। यहाँ पे एंगल की वैल्यू होती है जीरो, ओके सर। ये जो मैक्सिमम हो गया ना, वहां पे होती है एंगल की वैल्यू एक्चुअली 90 डिग्री। 90 डिग्री पे याद है ना साइन 91 हो जाता है, तो देखो साइन 90 का फंक्शन तो है 1 हो गया मैक्सिमम। यहाँ दोबारा जब जीरो हुआ है ना फंक्शन यहाँ पे, तो ये है बेटा 180 डिग्री, ये वाला पॉइंट 180 डिग्री का है, ओके सर। ये जो पॉइंट है बेटा तेरा, ये 270 डिग्री का है और ये 360 डिग्री का है। कोई इशू इसमें, कोई दिक्कत हाँ नहीं ना? पेट में दर्द, सांस में तकलीफ, सीने में जलन नहीं ना, कुछ नहीं ना बेटा, बहुत सिंपल है ना। यस सर। तो यहाँ पे जीरो डिग्री होगा, ये 90 डिग्री है, ये 180 डिग्री है, ये 270 है और ये 360 है। अब मेरा शॉर्ट ट्रिक ये है कि अगर, चलो ये तो साइन थीटा था, अगर आपको एग्जामिनर कह देता है कि नहीं मेरा फंक्शन है साइन थीटा प्लस 90, कितने का फेज डिफरेंस, 90 का फेज डिफरेंस, तो आप बस इतना शॉर्ट ट्रिक समझ लो, इतना शॉर्ट ट्रिक समझ लो कि जो 90 डिग्री वाला पॉइंट था ना, ये वाला पॉइंट था ना बेटा 90 डिग्री वाला, उसके पहले का पूरा गायब कर दो आप। ये 90 डिग्री वाला पॉइंट है, उसके पहले का पूरा गायब कर दो, उसके बाद जो भी ग्राफ है वो आप यहाँ पे बना दो। क्या कह रहा हूं मैं, 90 के पहले कितना है, इतना सा पोर्शन है ना, बस इसको हटा दो, इसकी कोई जरूरत नहीं है क्योंकि 90 का फेज डिफरेंस है, तो शुरुआत ही 90 से होगा। तो 90 के बाद जो ग्राफ है वो कैसा दिखाई देगा, अगर मैं उसको यहाँ पे बनाऊं, देख 90 के बाद पूरा का पूरा ऐसा सा दिखाई देगा भाई, ये रहा ग्राफ आपका। This is how you draw the graph.
जितना फेज है उसके पहले का गायब, उसके बाद का ड्रॉ कर दो, शॉर्ट ट्रिक है ये। तो आप तुरंत देख के बता सकते हो, कोई भी दो ग्राफ के बीच में आप बता सकते हो फेज डिफरेंस कितना है। फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल एक, एक और देखो आप यहाँ पे, मस्त शॉर्ट ट्रिक है बेटा, दिल बना देना यार, बहुत प्यार से सिंप्लीफाई करके पढ़ा रहा हूँ एकदम, है ना, इससे ज़्यादा सिंप्लीफिकेशन नहीं हो सकता बच्चे। मैंने आपको एनिमेशन दिखा दिया है ना, वहाँ पे दोनों ग्राफ का प्लॉट करके दिखाया अलग अलग वैल्यू के साथ, लिंक भी दे दूंगा, आप आराम से प्रैक्टिस भी कर लेना, वैसे इतना करने की जरूरत है नहीं आपको, है ना। मैंने आपको बेसिक कंसेप्ट सिखाया, मैं आपको शॉर्ट ट्रिक सिखा रहा हूँ। देख बेटा 180 डिग्री आ गया, 180 में अगर नॉर्मल ग्राफ देखा जाए तो ये है बेटा 180। शॉर्ट ट्रिक कहता है इसके पीछे का पूरा हटा दो आप, ये सब गायब कर दो आप। 180 के पहले जो भी है सब भूल जाओ, 180 के बाद जो भी आ रहा है ना उसको आप यहाँ पे ड्रॉ कर दो। तो देखो बेटा 180 के जस्ट बाद ये ग्राफ नीचे जा रहा था, तो अपना ग्राफ भी 180 के बाद ही वाला ड्रॉ करना है, तो ये नीचे जाएगा फिर ऊपर जाएगा। ये 180 डिग्री का ग्राफ है। और आपने शायद सुना होगा कि अगर 180 डिग्री का फेज डिफरेंस हो तो ग्राफ इन्वर्ट हो जाता है। इन्वर्ट क्या मतलब है सर इसका? इन्वर्ट का पलट जाता है। देखो यहाँ प्लस था नो फेज डिफरेंस वाले में, 180 वाले में माइनस हो जाता है, उल्टा। यहाँ पे नेगेटिव होता था, नीचे होता था, 180 वाले में प्लस हो जाता है। ट्रांजिस्टर एक टॉपिक आप बाद में पढ़ेंगे, वोल्टेज के बीच में 180 फेज डिफरेंस होता है इनपुट और आउटपुट वोल्टेज में, तो उसमें इनपुट वोल्टेज ऐसे ड्रॉ किया जाएगा और आउटपुट वोल्टेज ऐसे ड्रॉ किया जाएगा, क्योंकि 180 डिग्री का फेज डिफरेंस होगा। तो 180 के फेज डिफरेंस के आ जाने से ग्राफ पलट जाता है, इन्वर्ट हो जाता है। क्या समझे? मजा आ रहा है? शॉर्ट ट्रिक जबरदस्त है ना बेटा? यस। भले ही सर एकदम ऐसे आसान सा बना के पढ़ा रहे हैं आपको, बट याद रखिएगा ज्यादातर बच्चों के लिए ये टॉपिक बहुत कॉम्प्लिकेटेड होता है, लेकिन अगर कोई ढंग से पढ़ाने वाला हो, सिंप्लीफाई करके एकदम सिंप्लीफिकेशन एट इट्स बेस्ट, तो बच्चे को बहुत आसानी से समझ आता है और मजा आने लगता है फेज वाले सॉल्व करने में, है ना। देख बेटा साइन थीटा प्लस 270 कहता हूं मैं मान ले, तो सिंपल लॉजिक है। 270 कहाँ है सर? 270 मेरा यहाँ पे है सर। 270 के पहले वाला पूरा गायब कर दे, ये सब गायब। कहाँ से स्टार्ट होगा? नीचे से, और यहाँ से ऊपर जाएगा। 270 के पहले का सब गायब है आपका, है ना। तो 270 के बाद जो है वो कहाँ से स्टार्ट हो रहा है भाई? तो नीचे माइनस वन से। और याद है ये मैंने आपको समझाया भी था through graph, through that equation and all, ये चीज़ तो बताई थी मैंने कि 270 आ जाने से नीचे से स्टार्ट होता है। बट अगर शॉर्ट ट्रिक है तुम्हारे पास तो यूज करो ना, कितना बढ़िया शॉर्ट ट्रिक नहीं बता दिया मैंने। देखो बाकी बेसिक मेथड से भी मैंने समझाया था तुमको कि 270, ये 270 वाला ही है ना बेटा, लास्ट हमने क्या किया था थ्री पाई बाई टू है ना, 270 वाला है। तो इसमें बोला था ना मैंने कि देखो यहाँ से स्टार्ट होगा माइनस वन से, बट अब इतनी अंडरस्टैंडिंग समझ ली ना तुमने, अब एग्जाम में उतना टाइम तुम्हारे पास थोड़ी ना यार कि कहाँ से स्टार्ट होगा, आप पूरा वैल्यू निकाल के देख रहे हो, कुछ नहीं, बस चुपचाप साइन थीटा का ग्राफ बना देना जो सबको आता है, नॉर्मल वाला।
ये ये साइन थीटा का ये वाला ग्राफ सबको आता है, बना देना आप बैठ के, सारे एंगल्स लिख देना zero, ninety, one eighty, two seventy, three sixty. अब वो जो बोल दे वहां से स्टार्टिंग पॉइंट, उसके पहले का पूरा गायब, उसके बाद का ड्रॉ कर दो, ठीक है। अच्छा, एक बच्चे का डाउट आया था, है ना, चैट में मैंने देखा था कि सर अगर ना 360 हो सर फेज डिफरेंस, तो नमूना मैं आपको बता दूं 360 डिग्री लिखो चाहे 0 डिग्री लिखो, एक ही बात होती है, है ना। इसको प्रूव भी कर देता हूं मैं, देखो कैसे। 360 यानी कि ये वाला पॉइंट, इसके पहले का पूरा भूल जाओ आप, पूरा पूरा भूल जाओ, तो इसके आगे क्या ही आएगा, दोबारा यही चीज़ तो आएगी ना, दोबारा यही चीज़ तो आएगी, तो बस उसी को यहाँ पे ड्रॉ करो। एक्चुअली सेम ग्राफ है ये, है ना, actually this is the same thing बेटा। 360 का मतलब होता है जीरो, पूरा घूम के आ गए आप, है ना, तो जीरो डिग्री फेज डिफरेंस हो गया, तो बिल्कुल जैसा था वैसा ही बन जाएगा। मज़ेदार है ना, है ना। चलो मैं थोड़ी देर साइड हो जाता हूँ, स्क्रीनशॉट ले लो, ओके, थोड़ा पानी पी लेते हैं। बस मेरा एम ये है कि एकदम आराम से पढ़ाना है आपको, एकदम सिंप्लीफाई करके, प्यार से, काम होके, कंपोज्ड होके, ताकि बच्चा जो पेशेंस रख रहा है पांचवें सेशन तक भी उसको सब समझ में आए, उसको कॉन्फिडेंस रहे कि यार मज़ा आ रहा है मेरे को पढ़ाई करने में। अभी मैं आपको इससे रिलेटेड सवाल करवाऊंगा, वेट करिए, है ना। चलिए पहले इसको लिखिए बेटा, come on come on come on come on. कोई बोल रहा है सर साइन 265 का, तुमको याद है साइन 265 की वैल्यू है? पीएचडी करनी है क्या, है क्या करना चाहते हो भाई? ऑब्वियस सी बात है कि वही सारे एंगल्स दिए जाएंगे फेज में जिसके लिए साइन थीटा की वैल्यू एक बच्चा याद करके रखता है। तुमसे कोई आइंस्टाइन लेवल की चीजें थोड़ी ना एक्सपेक्ट करी जा रही है भाई, तुम वहां बैठ के 265 निकाल रहे हो, 183.735 निकाल रहे हो, हैं बेटा। ऐसा है, सिंपल सी बात है, नीट निकालना है तुमको, हाँ ये सब नहीं करना, हाँ निकाल लो एक बार नीट, मेडिकल कॉलेज में जाके कर लेना पीएचडी, है ना, यस। <laughs> सिर्फ वो एंगल्स जो आपको पता होते हैं, 45 पता होता है, 60 पता होता है, 45 का भी मैंने कराया ना बेटा, ए बाई रूट टू से स्टार्ट होगा, है ना, तो अपन सेफ हैं, <laughs> बाकी वो सब नहीं पूछा जाएगा। 255, 555 पता का चाय हमेशा रिश्ते बनाए, कोई मतलब नहीं इन बातों का। आगे बढ़ते हैं, आइए। तो और कुछ बताना है इसमें मेरे को आपको? फेज हो गया। देखो एक बार सवाल क्या आया, अब सोचना पड़ेगा, दिमाग खुला रखना, ठीक है ना, दिमाग को एकदम ओपन रखना है बेटा। हाँ, एक बार क्वेश्चन पूछा गया कि ना ये मान लो मीन पोजीशन है, ये आपको डीपीपी पे भी सवाल मिलेगा बेटा, ठीक है, ये एक्सट्रीम पोजीशन है, ये दूसरी एक्सट्रीम पोजीशन है, x बराबर माइनस ए, एक्स बराबर प्लस ए, एक्स बराबर जीरो, ठीक है, ऐसे ही होता है ना।
सवाल ये पूछा गया कि एक बार ऐसा देखा गया कि दो पार्टिकल यहां पे एसएचएम कर रहे थे। कितने पार्टिकल? दो पार्टिकल। T बराबर जीरो पे जब देखा गया तो पार्टिकल नंबर वन यहां पे था। पार्टिकल नंबर वन कहां पे था बेटा? X बराबर जीरो पे था, और पार्टिकल नंबर टू यहां पे था। This is particle number one, ये पहला पार्टिकल है, and this is particle number two, ये दूसरा पार्टिकल है। सिंपल क्वेश्चन है, what is the phase difference between them? बताओ। एक मीन पोजीशन पे है एक पार्टिकल t बराबर जीरो पे, और उसी समय पे ये भी t बराबर जीरो पे, ये भी t बराबर जीरो पे, दो पार्टिकल्स हैं अलग अलग। कुछ बच्चे 90 कह रहे हैं, एक बार फिर से सोच लो 90 वाले, 90 वाले एक बार फिर से सोच लीजिए। कुछ बच्चे माइनस नाइन्टी कह रहे हैं, एक्चुअली माइनस नाइन्टी फिर भी सही है, है ना। कहां पे है दूसरा पार्टिकल? माइनस ए पे। माइनस ए कब होता है? 270 डिग्री पे। याद आया? देखो ना बेटा, ये नेगेटिव ए 270 डिग्री पे। बट हाँ, कुछ बच्चों ने उसको माइनस नाइन्टी बोला, एक ही बात है। आप, अ, 360 माइनस नाइन्टी लिखोगे तो भी आपको 270 ही मिल जाएगा, है ना, एक ही बात है, ठीक है। तो दोनों आंसर सही हैं वैसे, ठीक है यार, ज़्यादा सही मेरे को 270 लगता है, बाकी माइनस नाइन्टी भी आप लिख सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो यहाँ पे जो फेज डिफरेंस होगा बेटा वो होगा 270 डिग्री। हो गया पहला क्वेश्चन डन एंड डस्टेड। सोचने का तरीका समझ में आया कैसे सोचना है मुझे, है ना, बहुत बढ़िया। अब मैं इसी को थोड़ा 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 मॉडिफाई करता जाऊंगा, ठीक है ना बेटा। आप सबका आंसर करते जाना, आपको कॉन्फिडेंस आ जाएगा। फिर एक और वैरायटी है एडिशन ऑफ एसएचएम, वो करवाऊंगा, ठीक है। ये मैंने डुप्लीकेट कर दिया स्लाइड को, डुप्लीकेट करके नया क्वेश्चन बना रहा हूं मैं, ये सब हटा देता हूं यहाँ से। देखो अभी आपको क्या बोला गया, मैं बस ऐसे ही आपसे पूछ रहा हूं प्यार से, है ना। देखो बस आप मुझे ऐसे ही बता दो, ओरली बता दो। एक पार्टिकल मीन पे है मान ले, हम्म, और एक पार्टिकल यहाँ पे है सेकेंड वाला प्लस ए पे, तो कितना फेज डिफरेंस होगा? हाँ कम ऑन, अब हो जाएगा 90 डिग्री, है ना, क्योंकि प्लस ए पे 90 डिग्री होता है। मजा आ रहा है, प्लस ए पे 90 डिग्री होता है तो 90 हो जाएगा। एक और करते हैं, आइए। ये तो बहुत आसान था सर, ये वाला, ये वाला तो काफी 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 ज्यादा आसान लगा सर ये वाला हमें, है ना। अच्छा एक और डुप्लीकेट कर लिया मैंने, और सुनो अब मैं ये कह रहा हूं बेटे, कहाँ गया अपना ये, हाँ इरेजर ये रहा। अब मैं ये कह रहा हूं कि एक पार्टिकल प्लस ए पे है, या फिर ऐसा करते हैं, रुको, ये डीपीपी का सवाल भी है, है ना, ऐसा करते हैं, देखो इसको मैं पूरा हटा देता हूं। एक पार्टिकल यहीं पे है और दूसरा पार्टिकल भी यहीं पे है। ध्यान से सुनना, ये वाला बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत अच्छे से फोकस करना। पहला पार्टिकल भी वही है, दूसरा पार्टिकल भी वही है, लेकिन ऐसा देखा गया, ऐसा देखा गया बेटे कि दोनों t बराबर जीरो पे x बराबर जीरो पे तो थे, लेकिन एक पार्टिकल इस तरफ जा रहा था <laughs> पहला वाला, और एक पार्टिकल इस तरफ जा रहा था दूसरा वाला। हाँ, तुमने शुरू में सोचा होगा कि पक्का फेज जीरो है, लेकिन फेज जीरो नहीं है, मैं बता दूं आपको। तुमने फेज जीरो क्यों सोचा होगा वो भी बता देता हूं। तुमने देखा अरे t बराबर जीरो है, ये भी नमूना x बराबर जीरो पे है, ये भी x बराबर जीरो पे है, कहां से होगा भाई फेज डिफरेंस? लेकिन दोनों की डायरेक्शन अलग-अलग है, पॉइंट ऑफ स्टार्टिंग सेम है, स्टार्टिंग पॉइंट दोनों का सेम है, मीन पोजीशन, लेकिन एक इधर भागा एक इधर भागा। वो एक बॉलीवुड की मूवी थी ना, आधे इधर जाओ आधे उधर जाओ, है ना, बाकी सब मेरे साथ आओ। पता है आंसर क्या है? जीरो गलत है। अगर आप जीरो कह रहे हैं सरासर गलत है, अगर आप 360 कह रहे हैं सरासर गलत है। तो सर सही क्या है? सही सिर्फ एक आंसर है, that is 180। Feel करवाता हूं, देखो 180 पे क्या होता है बेटा, देखो अगर आप नॉर्मल ग्राफ बनाएंगे ये वाला तो भी वहीं से स्टार्ट हो रहा है, है ना, और अगर आप 180 वाला ग्राफ देखेंगे तो भी वहीं से स्टार्ट होता है। देखो ये 180 वाला ग्राफ है, तो डिफरेंस क्या है सर? स्टार्ट होते ही 180 वाला नीचे जाता है डिस्प्लेसमेंट, यानी कि negative displacement, negative X axis, और जीरो वाला ऊपर जाता है पॉजिटिव एक्स एक्सिस। अरे ये एक्स और टी का ही तो ग्राफ है, ये एक्स है ये टी है, ये एक्स है ये टी है। 180 वाला भी जीरो से स्टार्ट हुआ, यानी कि मीन पोजीशन से। अरे हाँ सर, जीरो वाला भी वहीं से स्टार्ट हुआ मीन पोजीशन से, बिल्कुल सही कह रहे हो सर, लेकिन एक ऊपर गया प्लस एक्स पे, यानी कि आगे, और इसमें देखो ग्राफ नीचे गया माइनस एक्स पे, यानी कि पीछे। तो अगर दोनों ऐसे जा रहे हैं ऐसे, तो 180 है, पलटे हुए ना, ऑपोजिट डायरेक्शन है ना बेटा। दिल बनाओ यार, दिल समझ में आया ना तुमको ये कहानी? Yes, this is how it works. अच्छा सर इसमें जीरो कब होता आंसर, ये बताओ मेरे को आप। जीरो तब होता अगर मैं कहता कि बेटे पहला वाला भी उधर ही जा रहा है और दूसरा वाला भी उधर ही जा रहा है, सेम डायरेक्शन में दोनों के दोनों जा रहे हैं सेम पॉइंट से स्टार्ट करके, तो आप बोलते हो ओके सर, तो पहले वाले का भी ऐसा बनेगा दूसरे वाले का भी ऐसा बनेगा, तो ये भी ऊपर गया ये भी ऊपर गया, तो phase difference is zero. Starting point same होने से काम नहीं चलता है भाई। स्टार्टिंग पॉइंट सेम हो और डायरेक्शन अलग-अलग हो तो भी फेज डिफरेंस आ जाता है, समझ रहे हो? यस, एक इधर जाना चाहता है एक इधर। ये डीपीपी में क्वेश्चन है, देखना आप, ये आपके डीपीपी में सवाल है, ट्राई करना आप इसको। तुम्हारा दिल नहीं दिखा मुझे चैट बॉक्स में भाई, गलत बात गलत बात गलत बात बेटा।
दिल बन जाना चाहिए, है ना? मजा आया है? मजा आया है? यस। अब मेरे ख्याल से इतना काफी है, है ना? फेज पे सवाल आएगा अगर बेसिक बेसिक आप कर लोगे। मैं आपको एक और फेज का बढ़िया क्वेश्चन करवाता हूं। देखो ऐसा क्वेश्चन भी आपको देखने को मिलेगा आपके पूरे डीपीपी में। इसमें क्या बोलते हैं ना कि हमारे पास दो एसएचएम है। अब बेटा तुमको शायद थोड़ा बहुत ऑल्टरनेटिंग करंट वगैरह में तुम पढ़े होगे कि ये जो oscillation होता है, ए साइन ओमेगा टी का फंक्शन होता है, इसको हम एक फेजर का नाम देते हैं, फेजर का नाम देते हैं इसको। और फेजर कहलाता है कुछ नहीं, रोटेटिंग वेक्टर होता है ये, it is a rotating vector. तो अगर आपको ऑल्टरनेटिंग करंट पढ़ा है आपने कभी, तो आपको याद होगा कि हम लोग करंट को ऐसे दर्शाते थे, है ना, करंट ये रहा, वोल्टेज ये रहा, उनके बीच में एक एंगल दिखाते थे जो कि फेज डिफरेंस होता था आई और वी के बीच का। ठीक उसी प्रकार से यहाँ पे भी ना आप दो एसएचएम को दो वेक्टर की तरह रिप्रेजेंट कर सकते हो, दो वेक्टर की तरह। हाँ, शर्त यह है कि आपको उनके बीच का एंगल पता होना चाहिए। समझ रहे हो आप? देखो मैं समझाता हूं ना, ये ये क्वेश्चन अच्छे से समझना बेटा, ठीक है? एक ही क्वेश्चन कराऊंगा, that will be enough, more than enough. पहला इक्वेशन देखो, पहला एसएचएम का इक्वेशन है बेटे टू साइन ओमेगा टी, ये इसका एम्पलीट्यूड हो गया, टू इज द एम्पलीट्यूड, ठीक। दूसरा इक्वेशन है एक्स टू बराबर फोर कॉस ओमेगा टी, इसका एम्पलीट्यूड फोर हो गया। बोल रहा है एम्पलीट्यूड ऑफ रिजल्टेंट एसएचएम, बताइए मेरे को आप, रिजल्टेंट इनका जो आएगा, दो एसएचएम हो रहे हैं, इनका रिजल्टेंट कितना आएगा ये बताइए। तो होता क्या है ना, कई बार अगर दो एसएचएम एक साथ कराओ तो रिजल्टेंट एसएचएम कुछ और बन के आ जाता है। वो रिजल्टेंट कैसे निकालते हैं देखिए, सबसे पहला रूल ये है कि अगर ये साइन है तो ये भी साइन होना चाहिए, समझ रहे हो मेरी बात आप? अगर वो वाला साइन है तो इसको भी आपको साइन ही लिखना पड़ेगा। अब बेटा बताओ, थोड़ा सा ट्रिग्नोमेट्री आता है ना, परेशान तो नहीं होते ना ट्रिग्नोमेट्री से आप लोग? एक बात बताओ, इसको मैं ऐसा लिख सकता हूँ क्या, four sine omega T plus ninety. अरे ये क्या कर दिया सर आपने? रूल है, रूल क्या है, अगर ये साइन है तो ये भी साइन होना चाहिए। तो sine theta plus ninety, ninety plus theta second quadrant बनेगा, sine ninety plus theta second quadrant बनेगा, कॉस में बदल जाएगा तो sine omega T plus ninety will become cos and positive रहेगा। भैया अगर ये नहीं आ रहा है, ये वाला अगर पार्ट नहीं आ रहा है तो शर्माइएगा थोड़ा सा ना एक बार, प्लीज प्लीज शर्माइए तो एक बार, और शर्मा के थोड़ा सा समझिए इस बात को कि इस दुनिया में 30-40 लाख बच्चे मिलके जेई और नीट का एग्जाम देते हैं। अगर बेसिक मैथ्स नहीं पढ़ते हैं वो और सीधा ऐसे क्वेश्चन करने लग जाते हैं तो दिमाग का टेम्परेचर बढ़ जाता है। 30-40 लाख लोगों का दिमाग का टेम्परेचर बढ़ेगा, ग्लोबल वार्मिंग। तो ग्लेशियर पिघलने के पीछे जिम्मेदार तुम भी हो बेटा।
तो इस दुनिया को वातावरण में जो बदलाव हो रहा है उससे बचाइए, बचाइए, क्लाइमेट चेंज से बचाइए, ग्लेशियर को पिघलने से बचाइए, कई आइलैंड्स डूब रहे हैं आपके चक्कर में, और बेसिक मैथमेटिक्स अपना स्ट्रॉन्ग करिए। अगर आप मेरा बेसिक मैथमेटिक्स लेक्चर नंबर वन देखोगे, मिल जाएगा आपको रिकॉर्डिंग, सितंबर के आसपास मैंने लिया होगा। बेसिक मैथमेटिक्स लेक्चर नंबर वन में मैंने मस्त तरीके से ट्रिग्नोमेट्री सिखाई है। Sine 90 plus theta is cos theta, बस इतना करना था आपको, और आपने सेकेंड इक्वेशन में भी साइन थीटा ले आए। आप देखो इसमें भी साइन आ गया, इसमें भी साइन आ गया। ये तरीका है। पहले इस चीज को थोड़ा सा ना डाइजेस्ट करो तो बेटा, डाइजेस्ट हो रहा है क्या ये बात आपको सभी को कि सर अगर एक साइन गिवन रहेगा, एक कॉस गिवन रहेगा, तो मैं सबसे पहले यही करूंगा सर कि कॉस वाले को भी साइन में कन्वर्ट कर दूंगा, है ना। जैसे मैंने कॉस वाले को भी साइन में कन्वर्ट कर दिया सर, उसके बाद मेरे को फेज डिफरेंस दिख जाएगा। तो बेटा देखिए जरा फेज डिफरेंस कितना है, जल्दी से बताना मुझे। एक क्वेश्चन और कराना पड़ेगा तुमको, है ना, मैं और कराता हूँ। पहले देखो फेज डिफरेंस कितना है, कम ऑन। हाँ जी, फेज डिफरेंस कितना है, 90 डिग्री है, 90 डिग्री है। अब देखो क्या होगा, अब देखो क्या होगा। पहले वाले का ग्राफ ऐसा बना लो आप, वेक्टर बनाना है ना, पहले वाले को ऐसे हॉरिजॉन्टल बना लो आप, पहले वाले को साइन ओमेगा टी वाले को, इसका एम्पलीट्यूड कितना है, टू है, एम्पलीट्यूड टू हो गया। अच्छा दूसरे वाले पे कितना एंगल है, 90 डिग्री है, 90 डिग्री। तो दूसरा वाला कैसा बनेगा बेटा, कुछ ऐसा बन जाएगा, ये 90 डिग्री पे बन जाएगा। ये देखो, बस यही करना होता है, 90 डिग्री बन गया। इसका एम्पलीट्यूड कितना है, फोर है, एम्पलीट्यूड कितना है इसका, फोर है। अब निकाल लो रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड, कैसे निकालोगे, under root two square plus four square, जैसे वेक्टर सॉल्व होता है। अरे बेटा जैसे वेक्टर सॉल्व होता है तो under root x square plus y square होता है ना, बस वैसा करना है आपको। करके देखो तो एक बार क्या आंसर आ रहा है। कम ऑन, मैं आया अभी, अभी आया। साइन वाले को भी कॉस में चेंज कर सकते थे, एक बच्चे का डाउट आ रहा है, कर सकते थे। जनरली अपन साइन को ज़्यादा पसंद करते हैं, है ना। वैसे मैंने घर में सभी को बोल रखा है कि मैं क्लास लेता हूँ ना तो आप बीच में मत आया करो, बट मम्मी को नहीं बोल सकते आप कुछ। हाँ, तो मम्मी is like कि नहीं मेरा बेटा चाय पिएगा तभी तो पढ़ाएगा, ऐसे कैसे, हम तो जाएंगे भाई अंदर चाय दे के आएंगे उसको, है ना बेटा। अच्छा थ्री और फोर था क्या, ओ सॉरी यहाँ पे प्रिंटिंग मिस्टेक है एक, ठीक है मैं ठीक कर देता हूँ इसको, don't worry, आराम से, कोई दिक्कत नहीं। ये थ्री था, थ्री था, कोई नहीं यार सुधार लो ना, क्या फर्क पड़ता है, थ्री था ये, ठीक है। तो ये थ्री हो गया, ये फोर हो गया, तो आंसर आएगा under root three square plus four square बोले तो फाइव। तो ये है बेटा इसका आंसर, ठीक है।
अभी मैं ना इक्वेशन ऑफ रिजल्टिंग एसएचएम में आऊंगा, बट पहले तुम एक और सवाल मेरे को करके बताओ तो बेटा, मेरे कॉन्फिडेंस के लिए, ठीक है, मेरे कॉन्फिडेंस के लिए और तुम्हारे कॉन्फिडेंस के लिए, दोनों के कॉन्फिडेंस के लिए, ठीक है। देखो मैं बताता हूँ क्या है। एक बार सवाल ऐसा आया, प्रीवियस ईयर का है, कि मान लो x1 बराबर ऐसा कुछ गिवन है, ठीक है, मैं बताता हूँ। x1 बराबर गिवन है बेटा थ्री साइन ओमेगा टी, ठीक है, x1 बराबर three sine omega t, x2 बराबर गिवन है three sine omega t plus sixty degree. क्या आप मुझे रिजल्टेंट एसएचएम का एम्पलीट्यूड बता सकते हो? इन दोनों का जो कंबाइंड बनेगा उसका एम्पलीट्यूड बता सकते हो? देखो इसमें साइन साइन दोनों ऑलरेडी हैं, ये भी साइन में है, ये भी साइन में है, कोई चक्कर नहीं है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है सर, ठीक है। तो एक मैंने ऐसे बना लिया थ्री के साथ पहला वाला, दूसरा वाला कितने एंगल पे बनाओगे ये बताओ मुझे आप। दूसरा वाले का एम्पलीट्यूड थ्री है बट एंगल कितना है, सिक्सटी है। अरे रे रे रे, तो सिक्सटी डिग्री सर, ये हो गया आपका सिक्सटी डिग्री और थ्री इज द एम्पलीट्यूड. इनका रिजल्टेंट पता है कैसे निकलेगा? वो फॉर्मूला याद है ना आपको, आर स्क्वायर बराबर P square plus Q square plus two P Q cos theta. हालांकि एक शॉर्ट ट्रिक भी होता है, पता नहीं कितने बच्चे जानते हैं, मैं हमेशा सिखाता रहता हूँ प्लस में भी और स्पेशल में भी और यूट्यूब में भी, कि अगर दो बराबर वेक्टर सिक्सटी डिग्री पे हो तो डायरेक्ट आंसर आता है root three times one of the vector, root three times one of the vector. कर लो, सॉल्व कर लो, क्या जाता है तुम्हारा, लोग करके बता देते हैं। पेट में दर्द हो तो करके देख लो, P की वैल्यू भी थ्री है तो थ्री स्क्वायर हो गया, Q की वैल्यू भी थ्री है तो थ्री स्क्वायर हो गया, यहाँ पे two times P into Q तो अगेन थ्री इंटू थ्री, ये भी थ्री स्क्वायर हो गया। अब कॉस सिक्सटी कितना होता है भाई, जल्दी से बताओ आप मेरे को, कॉस सिक्सटी की वैल्यू कितनी होती है, वन बाई टू होती है sir, cos sixty one by two हो गया, ये टू और ये टू कैंसिल हो गए, है ना। तो देखो three square three square three square, तीन बार थ्री स्क्वायर यानी कि थ्री टाइम्स थ्री स्क्वायर, तो आर स्क्वायर बराबर इतना, रूट ले ले बेटा, रूट ले ले दोनों तरफ, तो आर बराबर ये थ्री का रूट थ्री, थ्री स्क्वायर का ओनली थ्री। हालांकि ये शॉर्ट ट्रिक याद रखो ना, क्यों परेशान होना इतना, इतना करके देखोगे यार। दो बराबर वेक्टर सिक्सटी डिग्री का एंगल, रिजल्टेंट कितना, root three times one of the vector. हाँ यहीं पे अगर नाइन्टी डिग्री हो, मैं आपको तीनों शॉर्ट ट्रिक सिखाता हूँ, ठीक है। शॉर्ट ट्रिक सीखो बेटा, वेक्टर थोड़ा सा सीख लो यार, आए हो क्लास में तो सब सीख के जाओ ना, ऐसे खाली हाथ थोड़ा ना जाने दूंगा तुमको। मान लो यहाँ पे थ्री होता, यहाँ पे थ्री होता, नाइन्टी डिग्री होता, अगर अगर नाइन्टी डिग्री होता तो resultant would have been root two times three, तो उसमें रूट टू आ जाता है। वहीं पे अगर मैं बोल रहा हूँ कि दोनों में थ्री है, इधर भी थ्री है, बट ये सिक्सटी डिग्री है बेटा, तो, तो रिजल्टेंट की वैल्यू आती है रूट थ्री टाइम्स थ्री। अच्छा एक और केस है, वो भी बता देते हैं आपको। अगर ये थ्री है, अगर ये भी थ्री है, ये अगर बेटा वन ट्वेंटी डिग्री है ना, तो रिजल्टेंट आता है ओनली थ्री।
स्क्रीनशॉट ले लो, इसका काम आएगा। और तुम चाहो तो इसको जनरलाइज भी कर सकते हो ना। अरे यार तुम चाहो तो इसको ऐसा लिख लो, चलो थ्री क्यू लिखना, तुम इसको पी लिख लो, इसको पी लिख लो, तो रूट टू पी, ठीक है। तुम इसको पी लिख लो, इसको भी पी लिख लो, तो रूट थ्री पी। तुम इसको भी पी लिख लो, इसको भी पी लिख लो, तो आंसर है रिजल्टेंट बराबर ओनली पी। ये काम आता है, टाइम बचाता है आपका। बाकी आया कहाँ से है? यहाँ से, ठीक है। चलिए एवरीवन do it बेटा, हो जाएगा। डरे तो नहीं हो ना? इसको बोलते हैं एडिशन ऑफ एसएचएम। देखो यार मुझे कोई रश नहीं है, मैं आराम से पढ़ा रहा हूँ एकदम, है ना। ऐसा नहीं है कि मुझे बस एक दिन में सिलेबस पूरा खत्म करवा देना है, वन शॉट टाइप का सेशन ले लेना है। अगर आपका कंसेप्ट स्ट्रांग रहेगा तभी आप नीट में आसानी से चीजों को कर पाओगे, है ना। अच्छा अब देखो बेटा एक और चीज यहाँ पे आपको दिख रही होगी, सेकंड पार्ट था क्वेश्चन का कि इक्वेशन ऑफ रिजल्टेंट एसएचएम बताओ। भाई साहब समझिए इस बात को जरा। पहला एसएचएम आपका ये था थ्री वाला इस क्वेश्चन में, साइन ओमेगा टी। दूसरा कितने एंगल पे था? 90 डिग्री पे। कैसे सर 90 कैसे? ये देखो 90 डिग्री अपने आप आया था, कॉस को साइन में कन्वर्ट किया था तो 90 डिग्री आया था। सही है, वो भी सही है। अब रिजल्टेंट जो आया है वो यहाँ कहीं पे आया क्या बेटा, बीच में आया क्या? हाँ, रिजल्टेंट का जो एम्पलीट्यूड आया वो 5 आया according to vector, under root three square plus four square according to vector resultant बराबर under root P square plus Q square लगाया आपने, 5 आया रिजल्टेंट। क्या कोई बच्चा बता सकता है इसका एंगल कितना है यहाँ से? 90 तो नहीं है, 90 तो बिल्कुल नहीं है। इसका फेज कितना है कोई बता सकता है? देखो मैं बता देता हूँ, don't worry. Diagram देखो आप, ये 3 है, ये 4 है, ये 5 है, है ना। तो बस ऐसा सोच के देखो कि ये वाला एंगल आपको निकालना है, थीटा या फिर फाइव जो भी कह लो आप। तो ये हाइट 4 हो गई, ये 3 हो गया, आपका आंसर आएगा tan फाइव बराबर फोर बाई थ्री। नहीं 45 नहीं बोलना, ना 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 ना। अच्छा जो बच्चे 45 कह रहे हैं आपको मैं याद दिला दूं, 45 तब होता है ना जब ये दोनों बराबर होते हैं, ये 3 और 4 है ना। तो जब रिजल्टेंट को दोनों से बराबर प्यार होता है, मान लो यहाँ पे भी 4 होता, यहाँ पे भी 4 होता, तो रिजल्टेंट आता 45 पे। लेकिन वेक्टर में ऐसा जरूरी नहीं है कि रिजल्टेंट हमेशा 45 पे आए, वो डिपेंड करता है ये कितना है, ये कितना है। ये मैं पढ़ा चुका हूँ पहले भी ना। अगर दोनों बराबर होते, ये पी होता, ये भी पी होता, तो 45 पे आता, बट यहाँ पे आएगा 53। बेटा tan inverse four by three is how much पता है? 53 डिग्री होता है ये।
53 डिग्री होता है, पता होता है कि नहीं पता है? ये सब सब भूल भाल जाते हो ना तुम लोग। हाँ सर पुरानी बातें हैं सर, सब भूल जाते हैं हम लोग। ये याद है 5 3 4, तो 5 और 3 के बीच का एंगल 53, तो सोच के देख tan 53 कितना आ जाएगा, tan 53 will be perpendicular by base 4 by 3, तो सही तो कह रहा हूँ 53 डिग्री। तो रिजल्टेंट का एंगल अगर 53 है तो देखो फाइनल एसएचएम का इक्वेशन क्या लिखा जाएगा मैं बताता हूँ। फाइनल एसएचएम का जो रिजल्टेंट एसएचएम बनेगा ये, उसका एम्पलीट्यूड कितना है 5, तो बाहर आ गया 5। पहले एम्पलीट्यूड आता है ना 5, अंदर साइन ओमेगा टी, फेज कितना है 53, खत्म। ये है इक्वेशन। जिन लोगों ने ऑल्टरनेटिंग करंट पढ़ा है ना, थोड़ा फील आया होगा कि करंट वोल्टेज के साथ हम लोग यही कांड करते हैं वहां पे कि बताओ वोल्टेज का इक्वेशन क्या होगा, तो हम बोलते थे अच्छा तो करंट से इतना आगे रहेगा, करंट से इतना आगे रहेगा तो ये ऐड कर देंगे। अभी ऑल्टरनेटिंग करंट होगा यहाँ पे ना, ईएमआई और एसी होने वाला बहुत जल्दी, आप यही चीजें वहां पे भी करने वाले हो, बट यस उसका बेस बिल्डिंग ब्लॉक यही है। ठीक है बेटा, यस डन एंड डस्टेड। एक और कराता हूं, यहां पे भी अपन रिजल्टेंट एसएचएम लिख लेते हैं इस वाले क्वेश्चन में। ठीक है, रिजल्टेंट एसएचएम का इक्वेशन अपन लिख लेते हैं। देखो इसमें क्या होगा बेटा, देखो ये भी 3 है आपका और ये भी 3 है, बराबर है, तो रिजल्टेंट दोनों से बराबर प्यार करेगा। ऐसे केस में रिजल्टेंट एकदम बीच से होके गुजरता है, बीच से मतलब बाइसेक्ट करते हुए। ये पूरा वेक्टर है, आप जानते हो, आप भी जानते हो, मैं भी जानता हूँ। ग्लोबल वार्मिंग बढ़ा रहे हो आप बेकार में। वेक्टर अगर अच्छे से सीख लोगे तो रिजल्टेंट किस एंगल पे जाता है तुमको एकदम अच्छे से कंठस्थ हो जाएगा, फटाफट निकाल लोगे। क्या रिजल्टेंट यहाँ पे बीच से जाएगा? हाँ। अब जो बच्चे पिछले वाले में 45 कह रहे थे, तुम बहुत बड़ा पाप कर रहे थे बेटा। 45 कब होगा? जब दोनों बराबर, बराबर तो दोनों से बराबर प्यार, उस केस में बीच से, वरना बीच से नहीं जाता है ना। तो यहाँ पे बीच से जाएगा, इसमें दोनों बराबर हैं। अब देखिए फाइनल इक्वेशन क्या लिखेंगे आप, एक्स नेट, बताइए क्या लिखेंगे। सबसे पहले एम्पलीट्यूड आएगा रिजल्टेंट वाले का, कितना निकाला था 3√3, तो एम्पलीट्यूड हो गया सर 3√3। उसके बाद आएगा sine omega T plus phase, phase कितना है 30, 30, यही है आपका आंसर। मजा आ गया ना, दिल बना दो तो बेटा, फटाफट दिल बना दो तो बच्चे। This is how you write down equation of resultant SHM. Screenshot, come on.
कहने को कॉम्प्लिकेटेड टॉपिक कहते हैं लोग इसको, बट कहने वालों को कहने दो जो कहना है, हमने तो इसको कर दिखाया। अब एक क्वेश्चन आखिरी कराऊंगा और फिर ये खत्म है टॉपिक, ठीक है। एक क्वेश्चन आखिरी कराते हैं, आइए। अच्छा अब देखिए, if phase is greater than 90 then, ये पूछ रहा है कोई, अरे ये 120 वाला भी तो केस बताया ना मैं आपको, 120 भी हो सकता है, उसमें क्या है, लो 120 है, रिजल्टेंट ही तो निकालना है तुमको, और क्या करना है। एंगल से मत डरो बेटा, हाँ अगर तुम्हारा वेक्टर स्ट्रांग है तो तुमको एंगल से डरने की जरूरत बिल्कुल नहीं है। आइए क्वेश्चन कराता हूं आपको, ठीक है। देखिए इस बार मैं क्या कह रहा हूं, चलो 120 वाला ही ले लो तुम, है ना, बेकार में परेशान होते रहते हो। मान लो बेटा ये एक एसएचएम है जिसका इक्वेशन है 4 साइन ओमेगा टी, पहला इक्वेशन। दूसरा इक्वेशन ऐसे किसी एंगल पे है, इसका इक्वेशन आपको गिवन है 4 sine omega T plus 120, तो दोनों के बीच का एंगल कितना हो गया, 120 हो गया सर, 120 हो गया सर, 120 हो गया सर। चलो बताओ मुझे, बताओ सबसे पहले रिजल्टेंट ऑफ रिजल्टिंग एसएचएम कितना, इसका एम्पलीट्यूड भी 4 है, इसका एम्पलीट्यूड भी 4 है, तो जो रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड आएगा वो भी 4 होगा। क्यों सर, क्यों 4 क्यों हो जाएगा? 120 पे ऐसा ही होता है, अगर दोनों बराबर हैं तो 120 डिग्री पे जो रिजल्टेंट आता है वो 4 आता है। कोई बोल रहा है 4 रूट टू, तुम हर जगह वही फॉर्मूला लगाओ ना, चाहे 90 डिग्री हो चाहे 60 डिग्री हो, बस रूट टू रूट टू तुमको लगाना है बस, कुछ नहीं जानते। और हाँ सर हम बस रूट टू लगाना जानते हैं। अरे भाई कमाल करते हो नमूनों, 90 डिग्री में दोनों बराबर हो तो रूट टू लगाना है, 60 डिग्री पे लगाना बराबर हो तो रूट थ्री लगाना है, और 120 पे दोनों बराबर हो तो खाली जो वैल्यू लिख देनी है। तुम भी यार। अब बताओ रिजल्टेंट कहाँ आएगा, दोनों से बराबर प्यार करेगा, ये भी उतना ही है 4 है, ये भी उतना ही है 4 है, तो एकदम सेंटर से जाएगा, एकदम बाइसेक्ट करता हुआ, बाइसेक्ट करता हुआ गया, एंगल बना आपका 60 डिग्री। अब देखो एक्स नेट फाइनल, अ, रिजल्टेंट जो बनेगा आपका, उसका देखो इक्वेशन है ना एसएचएम का, एम्पलीट्यूड 4, इसका भी 4 है, मैं क्या करूं, है तो है, कुछ और होता तो कुछ और लिख देता, 4 है भाई, sine omega T plus 60। Good job Amit, good job बेटा। बस करें आज के लिए, अच्छा बस करते हैं, don't worry don't worry don't worry. तो इस तरीके से आप करते हैं एसएचएम को सॉल्व। एक सवाल आप लिखिए फॉर योर होमवर्क, इसका रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड भी आपको मुझे बताना पड़ेगा और साथ ही साथ आप मुझे बताएंगे इसमें इक्वेशन क्या बन रहा है, ठीक है। हाँ चलो मैं क्वेश्चन दे देता हूँ, प्रीवियस ईयर से देता हूँ, ठीक है बेटा।
यार देखो आज का सेशन ना मैंने थोड़ा स्लो रखा है, आपको लगा होगा। क्यों स्लो रखा है? सिंपल सा लॉजिक है, थोड़ा सा मैथ्स ज़्यादा था आज। आज हमारे पास काफ़ी सारा मैथ्स था, है ना। अब उस मैथ्स को समझने के लिए थोड़ा आराम से चलना भी ज़रूरी होता है। अब कुल मिला के आपके पास एक सेशन बचा है बस एसएचएम का, जहां पे pendulum भी हो जाएगा, स्प्रिंग ब्लॉक सिस्टम भी हो जाएगा, खत्म है फिर, ठीक है ना, nothing else is left. Damping और जो फोर्स्ड oscillation है उसके दो इक्वेशन है, वो भी उसी सेशन में बता दूंगा, और वो सेशन कल होने वाला है। So tomorrow is the last session बेटा, tomorrow is the last session of your SHM, ठीक है ना। मस्त तरीके से ख़त्म करेंगे, थोड़ा सा लंबा सेशन होगा कल, बट कल आप ऐसे परेशान नहीं होगे। आज मैथ्स थोड़ा ज़्यादा था तो आपको लग रहा था सर मैथ्स है मैथ्स है, कल ऐसा नहीं होगा, ठीक है, टेंशन मत लेना आप। होमवर्क लिखो प्लीज़, होमवर्क लिखिए। पहला इक्वेशन एक्स वन बराबर four sine omega T plus one twenty, पहले वाले में वन ट्वेंटी है। हाँ। दूसरा इक्वेशन एक्स टू बराबर three sine omega T plus thirty degree. आपको मुझे बताना है रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड ए नेट, और आपको मुझे बताना है equation of X net. Pendulum कल होगा, ठीक है। अब, अब देखो यार, ऑब्वियसली टाइम लग गया हमें ज़्यादा, आराम से पढ़ाया मैंने, काम और कंपोज हो गए एकदम, है ना, क्योंकि कंसेप्ट सीखना ज़्यादा ज़रूरी है। एक दिन लेट भी चैप्टर फिनिश होगा, और वैसे भी कल का सेशन लेना ही था, कल स्प्रिंग ब्लॉक मुझे पढ़ाना ही था, तभी खत्म होता चैप्टर ना। तो स्प्रिंग ब्लॉक और pendulum दोनों कल आपका फिनिश हो जाएगा। एक चीज़ बताओ जाने से पहले, फेज डिफरेंस कितना है दोनों के बीच में, बताओगे? हाँ बताना जरा, फेज डिफरेंस कितना है, कम ऑन। हाँ 90 है। हाँ ये मत बोल देना कि 120 का फेज डिफरेंस है, या ये भी मत बोलना 30 का है, दोनों को घटाओगे आप, दोनों को सब्ट्रैक्ट करके देखोगे, यहाँ 120 लिखा है, यहाँ 30 लिखा है, ठीक है, तो 90 का फेज डिफरेंस आएगा। अब आपका काम है इसको करके आना, ए नेट आपको बताना है मुझे, और आपको मुझे एक्स नेट बताना है, ठीक है ना, यस। चलिए बेटा, जाने से पहले मैं आपको बता दूं कि आज कौन सी तारीख है, आज 10 तारीख है ना, ओके यस, आज 10 तारीख है। तो बहुत सारे नए बैचेस आए हैं हमारे, ठीक है। लास्ट लैब बैच है, then you have less crack NEET UG batch, then you have C U C E T part B batch launch, है ना।
और साथ ही साथ आप अनलॉक कर सकते हैं doors of your you know NEET UG preparation by subscribing using the code G G life. तो जी जी लाइफ कोड लगा के बेटा आप सब्सक्राइब कर सकते हो, आप प्लस सब्सक्रिप्शन ले सकते हो, आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन ले सकते हो। और बहुत जल्दी एक नया बैच भी हम लोग आपके लिए लेके आ रहे हैं, वो लास्ट बैच होगा, मेरे ख्याल से वो सिक्सटीन्थ से आ रहा है, वो लास्ट बैच होगा, उसके बाद कोई बैच नहीं आने वाला है। और वो क्रैश कोर्स होगा बेटा फॉर द स्टूडेंट्स जो रिवाइज करना चाहते हैं या जिनकी प्रिपरेशन बहुत अच्छी नहीं हुई थी वो और बेटर करना चाहते हैं। बहुत ज़बरदस्त बैच आ रहा है क्रैश कोर्स फ्रॉम सिक्सटीन, ठीक है। कम्युनिटी फीचर है जहाँ पे आप हमसे बातें बातें कर सकते हो। आज का डाउट फीचर है ऐप पे जहाँ पे आप डाउट्स पूछ सकते हैं सबसे, है ना। और आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन अगर आप लेते हैं तो फायदा क्या है सबसे बड़ा, वन ऑन वन मेंटरशिप मिल जाता है आपको, साथ ही साथ बेटा आपको स्टडी नोट्स मिल जाते हैं, घर पे डिलीवर हो जाते हैं। मेगा कॉम्बैट आ रहा है, ठीक है, थर्टीन्थ मार्च को, इस संडे ग्यारह बजे, ये भी आपको देना चाहिए। और वही कोड आप जी जी लाइव इसमें लगा लेना, तो चाहे प्लस सब्सक्रिप्शन लेना हो, चाहे प्रोडिजी हो, चाहे कॉम्बैट हो, कुछ भी हो, सब जगह आप ये कोड लगा सकते हैं। ओके, चलिए बेटा next test on which chapter मैं बताता हूँ, है ना, अभी बताता हूँ थोड़ी देर में। टेस्ट का मैं चैप्टर बता देता हूँ। बाकी वेव ऑप्टिक्स का टेस्ट आपका अच्छा हुआ था, मैंने देखा रिजल्ट, काफ़ी बच्चों ने अच्छा परफॉर्म किया है उसमें। एस एच एम रख लें नेक्स्ट, क्या कहते हो, एस एच एम रख लेते हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट ट्यूसडे अपन एस एच एम रख लेते हैं और आपको डी पी पी सॉल्व करनी है। मैं अभी और आपको टारगेट दे देता हूँ कौन कौन से क्वेश्चन आपको लगाने हैं, ठीक है। चलिए बेटा, have a nice day, enjoy. आज के सेशन से परेशान मत होना, आज बहुत मैथ्स था, रिवाइज कर लेना अच्छे से, सब समझ में आएगा एकदम मक्खन, ठीक है, स्मूथ। चलिए बाय, सी you soon.